हेलो दोस्तों ये पानी का मेटेलिक टंकी है जो फूट चुगा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अब इसे हम वेल्डिंग के थुरू कट कर रहे हैं हम ये देखे कट करने के बाद ये मेटल का पीस कुछ ऐसा दिखता है देन उसके बाद हम लोग एक मेटलिक सीट कट कर रहे हैं जो कि इस होल में हम लोग वेल्ड कर देंगे तो ये हमने metallic seat देखे cut कर ली है metallic seat cut करने के बाद हम इसको hammering कर रहे है कि proper तरीके से बैठ जाए और इस पे welding करते जा रहे है जिससे कि क्या होगा कि water leakage नहीं होगा अब हम लोग precautionary इसमें M seal लगा रहे हैं अब देखे ये हमारा M seal लगा के complete हो गया और ये देखे पानी की हम लोगों ने लगा दिया है तब भी अब इसमें पानी का कोई linkage नहीं हो रहा है मतलब ये हमारा welding successful हो गया